A very warm good evening to all the wonderful people present here. Welcome to my channel Intermediate Science. और आज ये जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ना, ये M H R D के तरफ से जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है उसके रिगार्डिंग ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो M H R D Ministry of Human Resource and Development, इसने दो नोटिफिकेशन जारी किए हैं, ठीक है। और दोनों को मैं बारी बारी से नंबर वन नंबर टू करके लिख देता हूँ, ठीक है। तो जो आपका पहला नोटिफिकेशन है, ठीक है, ये है प्रमोशन ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस के रिगार्डिंग। तो देखो, नोटिफिकेशन में साफ तौर पे लिखा हुआ है कि ज़्यादा से ज़्यादा हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को मदर टंग या फिर लोकल लैंग्वेज यूज करना होगा, ठीक है। तो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में अगर हिंदी जो आपका मदर टंग है, इंडियन लैंग्वेज, ठीक है, या फिर अगर आप लोकल लैंग्वेज यूज़ करेंगे तो जाहिर सी बात है कि जो वहाँ के लोकल बच्चे होंगे, ठीक है, उन पे इंग्लिश का बर्डन नहीं आएगा। और फिर जो ग्रोथ इनरोलमेंट रेशियो, जैसे कि मान लो कि सौ बच्चे में अभी मान लो कुछ दिन कुछ दिन पहले का ये डाटा है कि सौ में मात्र छब्बीस बच्चे ही हायर एजुकेशन में इनरोल हो रहे हैं, ठीक है। यानी कि हायर एजुकेशन में अगर सौ पास कर रहा है तो उसके बाद हायर एजुकेशन में मात्र छब्बीस जा रहा है, तो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो अभी मात्र छब्बीस परसेंट है। कोशिश किया जाएगा कि हायर एजुकेशन रेशियो जो है, ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो जो है हायर एजुकेशन के लिए, वो टू थाउजेंड थर्टी फाइव तक छब्बीस से पचास परसेंट किया जाए, ठीक है। ये गवर्नमेंट की कोशिश है। तो इससे होगा क्या, अगर हम लोकल लैंग्वेज, जैसे कि आप गुजरात के हो तो गुजराती लैंग्वेज, या आप तमिलनाडु से हो तो तमिल लैंग्वेज, अगर हम लोकल लैंग्वेज में हायर एजुकेशन के कंटेंट को बढ़ावा देंगे तो इससे होगा क्या कि हमारा असेस जो है ना बच्चों तक, कंटेंट का जो असेस है बच्चों तक, वो बेहतर तरीके से पहुंच पाएगा और ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो बढ़ेगा, ठीक है। और इससे दूसरा फायदा ये होगा कि जितने भी हमारे लोकल लैंग्वेज है या जो हमारा हिंदी है उसे बूस्ट मिलेगा, उसे ताकत मिलेगी, ठीक है। उसका जो गूंज होगा ना, उसका जो पहुंच होगा बहुत दूर दूर तक होगा, तो इससे ये भी फायदा है। तो कुल मिला के हमारे इंडियन लैंग्वेज को, लोकल लैंग्वेज को और खासकर मदर टंग हिंदी को प्रमोट किया जा रहा है, ये एक बहुत अच्छी बात है। फिर जो आपका दूसरा अपडेट निकल के आता है वो है एजुकेशन में टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग कि एजुकेशन में हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने जा रहे हैं बहुत दिनों बाद। अब सरकारी स्कूल का भी जो आपका हुलिया होगा वो बदलने वाला है, क्योंकि गवर्नमेंट ने अपने नोटिफिकेशन में कहा है कि वो टेक्नोलॉजी का हेल्प लेंगे एजुकेशन में। जो आपका पहला पॉइंट है टीचिंग में, लर्निंग में और असेसमेंट में। तो देखो, अगर हम टीचिंग एंड लर्निंग में टेक्नोलॉजी को अगर हम इन्फ्यूज करते हैं तो बहुत सारे डिजिटल लर्निंग टूल्स आते हैं जिसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं। अब जैसे कि आपका स्मार्ट क्लास हो गया या प्रोजेक्टर्स हो गया, तो उसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं कि स्टूडेंट और टीचर दोनों का टाइम एंड एफर्ट दोनों बचा सकते हैं, ठीक है। और इससे एक और बात ये होगा कि स्टूडेंट का एंगेजमेंट काफ़ी बढ़ेगा। वो ऐसे कि अगर मान लो कि दोनों के पास डिजिटल टूल्स अवेलेबल है, दोनों के पास मान लो कि डिजिटल टूल्स अवेलेबल है, तो ट्वेंटी फोर इंटू सपोर्ट बच्चे को सपोर्ट मिलते रहेगा टीचर से, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि स्टूडेंट का एंगेजमेंट बढ़ेगा।
और उसको लर्निंग में भी आसानी होगी, क्योंकि बहुत बार क्या होता है ना कि बच्चा डायरेक्टली नहीं समझ पाता है, विजुअलाइज करने की ज़रूरत होती है, और उस विजुअलाइजेशन के कॉन्सेप्ट में आपका डिजिटल टूल्स जो है वो मदद करेगा। फिर जब बात करते हैं असेसमेंट की, तो असेसमेंट मतलब वही हो गया एक एग्जामिनेशन टाइप का। तो असेसमेंट में भी आपका डिजिटलाइजेशन या टेक्नोलॉजी सपोर्ट कर सकता है। आपका जो ट्रैक रिकॉर्ड है, ठीक है, या फिर मान लो कि जो स्टूडेंट का जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है, ठीक है, अगर उसको डिजिटलाइज कर दिया जाए तो अगर स्टूडेंट इसको पॉजिटिव वे में लेता है तो उसे पता होगा कि उसका कौन सा वीक एरिया है और कौन सा स्ट्रॉन्ग एरिया है, ठीक है। तो अगर वो अपने वीक एरियाज पे ध्यान देता है, नॉलेज गैप्स जो भी है उसका अगर उसको कम करने पे ध्यान देता है, तो ये स्टूडेंट के बेहतर फ्यूचर के लिए एक अच्छा ही संकेत है। फिर बात करते हैं एजुकेशनल प्लानिंग में डिजिटलाइजेशन का या टेक्नोलॉजी का, ठीक है। तो देखो एजुकेशनल प्लानिंग मतलब क्या होता है ना कि ये एक आ, किसी पार्टिकुलर इंस्टीट्यूट के सक्सेस के लिए काफ़ी ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। एजुकेशनल प्लानिंग में ये होता है कि आपका एक बहुत बड़े स्तर पे सारे बच्चों का जो एजुकेशनल स्टैंडर्ड है उसमें ग्रोथ का लाने के लिए, ठीक है, जो प्लानिंग करते हैं इंस्टीट्यूट्स, वो एजुकेशनल प्लानिंग का एक हिस्सा होता है। तो इसमें अगर आप टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं तो ये भी एक काफ़ी अच्छी बात होगी। फिर डिजिटल इंडिया कैंपेन आता है, तो डिजिटल इंडिया कैंपेन में क्या हुआ था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिजिटल इंडिया कैंपेन के तहत डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर कंट्री में डेवलप करने की बात कही थी, ठीक है। तो डिजिटल इंडिया कैंपेन को अगर आप बच्चों से जोड़ के देखोगे तो यहाँ पे ये किया जा सकता है कि बच्चों का जो डिजिटल लिटरेसी है ना, जो डिजिटल लिटरेसी है वो सुधारा जा सकता है, ताकि बच्चे आगे बढ़ के डिजिटल इंडिया कैंपेन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले और जो इंडिया हो वो डिजिटली इंपावर्ड सोसाइटी के रूप में वर्ल्ड में पहचाना जाए, ठीक है। तो ये भी फायदा है डिजिटल इंडिया कैंपेन को, तो जरूर शामिल करना ही चाहिए था और शामिल किया भी गया। फिर आपका आता है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मैनेजमेंट। तो देखो मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन, अगर इन दो चीज़ों में, ठीक है, इन दोनों चीज़ों में अगर हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लेते हैं तो जो आपके एडमिनिस्ट्रेटर हैं, जैसे मान लो कि कोई इंस्टीट्यूट चला रहा है या फिर कोई यूनिवर्सिटी चला रहा है, तो जो उसका एडमिनिस्ट्रेटर है ना, अगर वो टेक्नोलॉजी का हेल्प लेता है अपने मैनेजमेंट में या फिर डेली का जो उसका एडमिनिस्ट्रेशनल वर्क है अगर उसमें वो टेक्नोलॉजी का हेल्प लेता है तो उसका जो वर्क है ना उसका एफिशिएंसी काफ़ी सुधरेगा, वो अपने वर्क को बहुत अच्छे इफेक्टिव तरीके से कर पाएंगे। तो यहाँ भी टेक्नोलॉजी एक बहुत बड़ा रोल अदा करने वाला है। और भी आपके बहुत सारे पॉइंट्स हैं, जैसे कि ये आपका मैंने यहाँ पे लिखा एम डबल ओ सीज, ठीक है। तो ये क्या है, इसका मतलब होता है कि मासिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, ठीक है, मासिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, ये एक गवर्नमेंट ये गवर्नमेंट करने जा रही है। ये आपका इंटरनेट पे, वेब पे ऑनलाइन कोर्सेज बिल्कुल फ्री में अवेलेबल होंगे, ताकि कोई बच्चे को, किसी पार्टिकुलर बच्चे को किसी पार्टिकुलर टॉपिक में अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो अपना वो अपना कंटेंट खोल के इजीली देख सकता है, एसेस कर सकता है और उस चीज़ों को समझ सकता है। तो इससे होगा क्या, इससे बच्चों को खुद को सुधारने का मौका मिलेगा और जहाँ कहीं भी वो चाहे तो रिवीजन भी कर सकते हैं। तो इससे ये भी फायदा होने वाला है। ऊपर से जो दिव्यांग लोग हैं ना, जो दिव्यांग लोग हैं फिजिकली जो डिजेबल्ड है, जो दिव्यांग लोग हैं, उनके लिए दिव्यांग फ्रेंडली सॉफ्टवेयर्स बनाया जा रहा है, ठीक है, ताकि उन्हें वो भी पढ़ सके, वो भी एजुकेशन अचीव कर सके, ठीक है। फिर बात आता है आपका virtual labs का। तो virtual labs देखो क्या होता है, बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट होते हैं साइंस में, ठीक है, फिजिक्स में भी ऐसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स है, केमिस्ट्री में, जो आप ओरिजिनल फिजिकल लैब में नहीं कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे एक्सपेरिमेंट के साथ रिस्क इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, मतलब कि उसको करने में रिस्क होता है। तो इसे हम वर्चुअल लैब में शो कर सकते हैं या वर्चुअल लैब्स में कर सकते हैं। तो बहुत सारे वर्चुअल लैब्स लगाने का, बहुत सारे वर्चुअल लैब्स को सेटअप करने की बात कही गई है, ये भी एक काफ़ी अच्छा कदम है। फिर आपका बात आता है ऑनलाइन एग्जामिनेशन का। तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन में जो गवर्नमेंट को फ़ायदा होने वाला है वो ये कि ऑनलाइन अगर वो रिकॉर्ड रखती है सारे बच्चों का, तो वो बहुत सारे कैंडिडेट्स का रिकॉर्ड एक साथ रख सकती है, यानी कि उस उन लोगों को जो एडमिनिस्ट्रेशनल वर्क में है, ठीक है, उन लोगों को फ़ायदा होगा कि वो रिकॉर्ड्स को, ठीक है, स्टूडेंट के प्रोग्रेस रिकॉर्ड्स को काफ़ी बड़े पैमाने पे ईजी वे में रख सकते हैं। और इससे स्टूडेंट को भी फ़ायदा होगा कि वो आ, मतलब कि कम ही एज में ऑनलाइन एग्जामिनेशन, आजकल वैसे भी जो एरा चल रहा है ना ऑनलाइन एग्जामिनेशन का ही है। अब तो आपको सबको पता होगा कि जो जेई है, आपका नीट है, ठीक है, वो भी ऑनलाइन होने वाला है, ठीक है। तो सारे जो अगर ऑनलाइन एग्जामिनेशन को पहले से ही बच्चे दे चुके होंगे तो उनको काफ़ी बड़ा एक्सपोजर मिल चुका होगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन के प्रोसीड्यूर से, तो ये भी एक अच्छी ही बात है। तो कुल मिला के ये दो अपडेट थे जो मैंने आपको बता दिए, जो M H R D के ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने कलेक्ट किया था। ऐसे ही और अपडेट इस एजुकेशनल पॉलिसी दो हज़ार बीस के रिगार्डिंग मैं आपको देता रहूँगा। तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दो। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.